Babar Azam जब कप्तान थे ना तो पाकिस्तान के जो जर्नलिस्ट है, जो जितने भी Agenda पैडलर है, वो क्या कहते थे कि भाई बाबर को ना कप्तानी नहीं आती है, वो विकेट नहीं निकलवा पाता है, ब्ला ब्ला बहुत सारी बातें वो लोग कहने लगते थे। एक सेशन में अगर विकेट गेंदबाजों को नहीं मिला तो गेंदबाजों से ज़्यादा कप्तान को बोला जाता था कि भाई कप्तान ही ज़्यादा बेकार है। अब Babar Azam कैप्टन नहीं है, पाकिस्तान में मैच हो रहा है, सेम टेस्ट सीरीज हो रही है, ठीक है। और बांग्लादेश कैसी टीम है आप मुझे बताओ, सभी देशों की तुलना में थोड़ी सी वीक टीम है, ओके। छोटी टीम तो मैं किसी को भी नहीं मानता। आज क्या हुआ, शान मसूद आपका अंग्रेजी बोलने वाला कप्तान, no hate to Shan Masood, कोई हेट नहीं है उनसे, बट बट इसी शान मसूद को सारे लोग उठा रहे थे और बोल रहे थे कि कोई अंग्रेजी बोलने वाला कप्तान आया है, और वही शान मसूद जब आज कप्तानी कर रहे थे, पहली बात तो आपने अबरार अहमद को टीम से बाहर निकाला, आपके बारे में यह Agenda चला कि भाई Babar Azam जो है वो ब्रेव कैप्टन नहीं था, शान मसूद ना ग्रीन टॉप विकेट बनवाया है, क्यों? क्योंकि इनमें दिलेरी है। देख लो दिलेरी, दिलेरी देख ली ना इनकी। अब शान मसूद साहब की पे कोई उंगली नहीं उठा रहा है। दूसरी बात मेरी ये आ जाती है, ठीक है, कि आप देखें कि शान मसूद की कप्तानी कैसी रही है आज। आज आपके गेंदबाज बहुत ज्यादा मार खाए हैं, शाहीन अफरीदी, नसीम शाह, मोहम्मद अली, खुर्रम शहजाद, भाई उतने ज्यादा इफेक्टिव नहीं रहे। पूरे दिन आपने गेंदबाजी की है 80 से 85 ओवर, और इस दौरान आप कितने विकेट्स निकालते हो? सिर्फ 5 विकेट निकालते हैं। कहीं से डाइजेस्ट होने वाली बात है। रावलपिंडी पाकिस्तान के वर्ल्ड क्लास बॉलर, 150 प्लस वाले बॉलर जो अभी 145 भी नहीं फेंक पा रहे, इस पूरे टेस्ट मैच में 144 हाईएस्ट स्पीड रही है नसीम शाह का। आप यकीन माने सबसे लोवेस्ट जो स्लोएस्ट जो है ना वो आपका क्या कहता है शाहीन शाह अफरीदी का आ जाता है। मतलब पूरी तरह से जो गेंदबाजी अटैक है पाकिस्तान की, कभी वर्ल्ड क्लास कहते थे, और इस समय पाकिस्तान की गेंदबाजी पूरी तरह से फ्लॉप साबित हुई है। आपके पेसर्स विकेट निकालने में बहुत ज़्यादा उनके पसीने छूट रहे हैं, लेकिन विकेट नहीं निकल रहे हैं। एक विकेट जो लिया है वो सैम अयूब ने ही लिया है, शाकिब अल हसन का जो आखिरी विकेट है, जो पांचवें विकेट गिरा था। लिटन दास मार मार के भूत उतार रहा है आपका, लेकिन कोई ये थोड़ी बात बोल रहा है कि भाई देखो शान मसूद की कप्तानी खराब है। कितने लोग बोल रहे हैं आप मुझे बताओ।
बाबर कैप्टन था तो लोग कैप्टनसी सिखाते थे इनको। कोई आज मुझे बता दे शान मसूद को कैप्टनसी सिखा रहा हो कि भाई यहाँ पे फील्डर होना चाहिए, यहाँ पे ये बॉलर होना चाहिए, यहाँ पे वो होना चाहिए। अब आएगा असली मजा। जितना आप लोगों ने बाबर को तंग किया, और मैं हमेशा बोलता करता था कि जिस दिन बाबर नहीं रहेगा, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि Babar Azam को फिर से कैप्टन बनाओ, नहीं, मैं वो बात बोल रहा हूं जो आप लोग Agenda चलाते थे बाबर के लिए, अननेसेसरी चीजें होती थी। बाबर के टाइम में कप्तान को बुरा भला बोला जाता था, बॉलर्स को बचा लिया जाता था। शान मसूद के टाइम में कप्तान को बचा लिया जा रहा है, बॉलर्स को बुरा भला बोला जा रहा है। यही डिफरेंस जिस पर मैं बात कर रहा हूं आपसे कि बाबर के लिए अलग रूल कैसे, शान मसूद के लिए अलग रूल कैसे। अगर आप तभी Babar Azam को एज ए कैप्टन के तौर पे अगर आप उसे कोसा करते थे तो आज आपका सेम फर्ज बनता है कि आप भी शान मसूद की कैप्टनसी पर बात करें। क्यों ग्रीन टॉप विकेट बनवा के जो है फट्टा विकेट बाद में निकला? क्यों अबरार अहमद को आपने बाहर किया? नाथन लियोन ऑस्ट्रेलिया का प्लेयर है, स्पिनर है, हर मैच में जहां भी खेलता है ऑस्ट्रेलिया वहां पर नाथन लियोन खेलते ही खेलता है, चाहे न्यूजीलैंड की हरी घास पे मैच करवाओ या इंडिया में पाउडर वाली पिच पे मैच करवाओ, नाथन लियोन हमेशा खेलता है। आप एक अबरार अहमद को अपनी टीम में शामिल नहीं कर सके, आप उनको पाकिस्तान शाहीन के लिए खिलवाते हैं और वहां पे जाके वो चार विकेट निकालता है। मैं एक आज स्टैट्स देख रहा था, अबरार अहमद के पांच मैचों में चालीस फर्स्ट क्लास विकेट है रावलपिंडी के मैदान पे, पांच, पांच मैचों में चालीस विकेट है। बावजूद इसके आपने टीम से बाहर किया, तो पूरी तरह से आपकी गेंदबाजी अटैक एकदम से खराब हो रखी है। आपके गेंदबाज टेस्ट क्रिकेट वाले गेंदबाज नहीं है, चार ओवर वाले गेंदबाज है। इन चीजों को समझिए। और जो बाबर के खिलाफ Agenda चलाते थे, अब दुनिया को खुद ब खुद समझने लगे, आने लगी है कि गलती बाबर की नहीं थी, गलती इनके बॉलरों की थी। एक ढंग का बॉलर नहीं पाकिस्तान अभी इनके पास टेस्ट क्रिकेट के लिए है, और जो होगा भी उनको मौका नहीं दिया जा रहा है और ना ही वो स्कीम ऑफ थिंग्स में है। That's it. यही पाकिस्तान क्रिकेट है और इसी तरीके से पाकिस्तान क्रिकेट चलता रहा है। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।